जिस खिलाड़ी को बीसीसीआई ने चुना, जिस खिलाड़ी के कंधे पर है देश की इज्जत, उसी खिलाड़ी की देशभक्ति पर उठने लगा सवाल। पूर्व दिग्गज खिलाड़ी ने आखिर क्यों कहा, पहले बनो देशभक्त, क्या देशभक्त नहीं है रियान पराग? क्या देश के साथ की है रियान पराग ने गद्दारी? क्या रियान पराग नहीं है देशभक्त? अगर ये खिलाड़ी नहीं है देशभक्त तो क्यों बीसीसीआई ने दिया टी खेलने का मौका? क्या आँख बंद करके चयनकर्ता करते हैं खिलाड़ियों का चयन? आखिर क्यों रियान पराग के सिलेक्शन पर खड़ा हुआ है हंगामा? क्या नहीं था बीसीसीआई के पास रियान पराग जैसा दूसरा खिलाड़ी? क्या मजबूरी में लेना पड़ा बीसीसीआई को यह अजीबोगरीब फैसला? क्या भारत में नहीं है अब होनहार क्रिकेटर, जिसकी वजह से मिला रियान पराग को मौका? क्यों पराग को लेकर वर्ल्ड क्रिकेट में मचा हुआ है हंगामा? आईपीएल के सुपरस्टार खिलाड़ी रियान पराग इस वक्त फिर चर्चा में। रियान पराग अपनी सबसे घटिया हरकत से चर्चा में थे। इस बार रियान पराग के ऊपर ऐसा आरोप लगा, जिसकी वजह से बीसीसीआई भी सवालों के घेरे में खड़ा हो गई। रियान पराग के ऊपर अचानक से देश प्रेमी ना होने का आरोप लग गया। आखिर भारत के इस युवा खिलाड़ी ने देश के साथ कौन सी गद्दारी की, जिसकी वजह से लोग इनकी देशभक्ति पर सवाल खड़ा कर रहे हैं। बता दें कि रियान पराग इससे पहले भी चर्चा में आ चुके हैं, क्योंकि इन्होंने ऐसी हरकत कर दी थी जिसकी वजह से लोग सोचने पर मजबूर हो गए कि एक स्टार क्रिकेटर होने के बावजूद रियान पराग इतनी छोटी हरकत कैसे कर सकते हैं। दरअसल बीते दिनों 22 साल के राजस्थान रॉयल्स के विस्फोटक बल्लेबाज रियान पराग अपने YouTube पर स्ट्रीमिंग कर रहे थे। इस दौरान उनकी स्क्रीन भी लाइव हो गई। पहले लोगों ने देखा कि Riyan Parag copyright free music ढूंढ रहे हैं। फिर अचानक से रियान पराग की ऐसी सर्च हिस्ट्री वायरल हुई जिसको देखकर पराग पूरे भारत में शर्मसार हो गए। रियान पराग अपने YouTube पर सर्च कर रहे थे अनन्या पांडे हॉट और सारा अली खान हॉट। इस वजह से रियान पराग मीडिया की सुर्खियों में थे। लेकिन इस बार रियान पराग के ऊपर देशभक्त ना होने का आरोप लगाए और वो आरोप किसी छोटे मोटे नहीं बल्कि भारत के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी ने लगाया। बता दें कि आईपीएल 2024 में शानदार प्रदर्शन के बाद राजस्थान रॉयल्स के बल्लेबाज रियान पराग को जिम्बाब्वे के खिलाफ टी सीरीज के लिए भारतीय टीम में शामिल किया गया। पराग 16 मैचों में पांच रन बनाकर आईपीएल 2024 में तीसरे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले प्लेयर थे। हालाँकि टी वर्ल्ड कप के लिए चयन को लेकर चर्चाएँ थी, लेकिन पराग उस टीम में जगह नहीं बना सके। टीम इंडिया फाइनल में साउथ अफ्रीका को हराकर चैंपियन बनी। चयनकर्ता द्वारा नजरअंदाज किए जाने के बाद पराग ने दावा किया था कि वो टी वर्ल्ड कप नहीं देखेंगे। पराग का कहना था कि वो केवल उसमें खेलना चाहते हैं। टीआरएस पॉडकास्ट में बातचीत के दौरान पराग ने कहा, मैं वास्तव में नहीं देखूँगा, मैं केवल फाइनल देखूँगा। मैं अब क्रिकेट नहीं देखना चाहता क्योंकि मैं वर्ल्ड कप खेलना चाहता हूं। मुझे लगता है कि एक अच्छा एहसास है। मैं वर्ल्ड कप खेलना चाहता हूं, देश के लिए खेलना चाहता हूं। पराग ने आगे कहा, एक बार जब मैं इन लोगों को देखता हूं तो मैं प्रेरित हो जाता हूं, लेकिन फिर मुझे लगता है कि मैं कुछ और कर सकता हूं। अगर मैं भारतीय जर्सी और क्रिकेट किट देखता हूं तो मुझे लगता है कि मैं कुछ करना चाहता हूं। मुझे ऐसा लगता है कि मुझमें कुछ कमी है और बस वहां जाकर कुछ गेंदों को मारना चाहता हूं। जिम्बाब्वे सीरीज के लिए पराग के टीम में चुने जाने के बाद भारत के पूर्व तेज गेंदबाज एस श्रीसंत ने उनकी टिप्पणी के लिए आलोचना की। स्टार स्पोर्ट्स पर श्रीसंत ने कहा, कुछ युवा खिलाड़ियों ने यह भी कहा कि वो वर्ल्ड कप नहीं देखेंगे क्योंकि उन्हें नहीं चुना गया। मैं कहना चाहूंगा, पहले आपको देशभक्त होना चाहिए, फिर आपको क्रिकेट प्रेमी होना चाहिए। जिन्हें टीम में चुना गया है उनका पूरे दिल, दिमाग और जुनून के साथ समर्थन किया जाना चाहिए।